Dr.fone Phone Manager के साथ आप कंप्लीटली मैनेज कर सकते हो अपने आईफोन को अपने पीसी से, सारा मीडिया ट्रांसफ़र कर सकते हो अपने पीसी से अपने आईफोन पे और अपने आईफोन से अपने पीसी पे। म्यूज़िक को मैनेज कर सकते हो, वीडियोस को मैनेज कर सकते हो, फोटोज़ को मैनेज कर सकते हो डायरेक्टली अपने पीसी से अपने आईफोन के ऊपर। यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट मैनेजमेंट का भी ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे आप नए कॉन्टैक्ट्स बना सकते हो, पुराने कॉन्टैक्ट्स एडिट या डिलीट भी कर सकते हो, आप एप्लीकेशंस डिलीट कर सकते हो। और यहाँ पे आपको फाइल मैनेजर का भी ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे आप अलग अलग फाइल्स को एक्सप्लोर कर सकते हो। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेकआउट जरूर कीजिए। हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम नबील है। फाइनली हमारा iPhone SE 2020 या iPhone SE 2 जो है वो आ चुका है। इसका आज हम लोग करेंगे unboxing. India की पहली नहीं लेकिन इंडिया की आखिरी unboxing तो हम लोग कर ही सकते हैं। क्यों लेट हुआ, क्या लेट हुआ, कैसा है ये फ़ोन, सारी बातें वीडियो में कर लेंगे दोस्तों। वीडियो को पूरा देखिए और आप लोग इतना देर से वीडियो बनाने के बाद भी वीडियो देखने आए हैं उसके लिए बहुत बहुत thank you. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। iPhone SE 2020 का बॉक्स कुछ इस तरीके से आपको देखने मिलेगा। ऊपर एप्पल का आईफोन बना हुआ है, लेफ्ट और राइट साइड में आईफोन और एप्पल लोगो बने हुए हैं उसी कलर में जिस कलर का आपका आईफोन है। फोन के बैक साइड में इंपोर्टर के सारे डिटेल्स, स्पेसिफिकेशन, वर्जन, दो I M E I number क्योंकि ये डुअल सिम वाला आईफोन है, और इसका प्राइस भी लिखा हुआ है इंडियन रुपीस के अंदर। यहाँ पे देख सकते हैं आप प्लास्टिक में ये बॉक्स कंप्लीटली कवर्ड है क्योंकि ये एप्पल का ओरिजिनल पैकेजिंग है और इसको इस तरीके से आपको पुल करना है, कोई नाइफ का इस्तेमाल नहीं करना है और आपका आईफोन अनबॉक्स हो जाएगा। आईफोन के बॉक्स को खोलने का मज़ा ही कुछ और है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना स्मूथली और कितने प्यार से ये बॉक्स ओपन हो जाता है। बॉक्स के अंदर आपको देखने मिलते हैं कुछ डॉक्यूमेंट्स और ये डॉक्यूमेंट्स में आपको एक और चीज़ नई देखने मिलेगी जो कि है यहाँ पे Product red वाला लीफलेट। नहीं तो नहीं लेकिन डिफरेंट ज़रूर है क्योंकि यहाँ पे एप्पल इसके प्रॉफिट में से कुछ हिस्सा एड्स रिसर्च में डोनेट करता है और इस बार वो कोरोना वायरस के लिए डोनेट करने वाला है। एप्पल स्टिकर्स भी आपको इस फ़ोन के साथ देखने मिलते हैं जो कि किसी भी एप्पल के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के साथ आपको देखने मिलते हैं। यहाँ पे हमारा iPhone SE है, प्लास्टिक में रैप किया हुआ, बहुत ही प्यारा दिख रहा है दोस्तों, रेजिस्ट नहीं हो रहा है। पहले इसको मुझे आपको दिखाना है लेकिन पहले बॉक्स में क्या क्या देख लेते हैं। यहाँ पे आपको देखने मिलता है एक फाइव what का चार्जर, हमारा सबसे मनपसंद चार्जर जिस पे हम अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगाते हैं और इंतजार करते हैं कि कब ये फुल चार्ज हो जाए। लाइटनिंग ईयरपॉड्स भी आपको देखने मिलेंगे जो कि वायर्ड है और एक यहाँ पे लाइटनिंग टू यूएसबी केबल देखने मिलेगा चार्जिंग के लिए। अब ये प्लास्टिक हमारे फ़ोन से हटाते हैं। तो ये है दोस्तों iPhone SE 2020 अपनी फुल ग्लोरी में। फुल ग्लोरी इसीलिए क्योंकि यहाँ पे कोई भी फिंगरप्रिंट नहीं है, कोई डस्ट नहीं है, कोई धूल नहीं है, एकदम साफ सुथरा ऐसा iPhone SE जो है मुझे वापस कभी देखने नहीं मिलेगा, इसलिए मैं देख रहा हूँ तो सोच रहा हूँ आपको भी दिखा दूँ। देखिए कितना साफ सुथरा और कितना अच्छा नजर आ रहा है। काश ये ऐसे ही हमेशा फिंगरप्रिंट्स के बिना रह पाता। बैक अगर देखेंगे दोस्तों iPhone SE का तो यहाँ पे नए एप्पल फैशन के अंदर लोगो सेंटर में दिया हुआ है जो कि इसको ज़्यादा एक क्लीनर लुक देता है। अभी ये मुझे बहुत पसंद आता है, पहले थोड़ा अजीब लगता था और यहाँ पे नीचे बॉटम में लिखा हुआ है प्रोडक्ट। प्रोडक्ट इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि ये Product red वाला वर्जन है, अगर व्हाइट या ब्लैक लेंगे तो कुछ भी नहीं लिखा हुआ होगा। ये ब्राइट कलर का रेड जो कलर है मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगा। बैक साइड में एक 12 मेगापिक्सल का Camera, एक क्वाड एलईडी फ्लैश और दोनों के बीच में मिलता है आपको एक माइक्रोफोन। बैक जो है कंप्लीटली ग्लास है। फोन के लेफ्ट हैंड साइड पे आपको दो एंटेना बैंड्स देखने मिलेंगे, दो वॉल्यूम रॉकर के स्विच है और एक साइलेंट स्विच है। फोन का जो फ्रेम है वो कंप्लीटली एल्यूमिनियम का है। फोन के राइट हैंड साइड पे आपको दो एंटेना बैंड्स, एक सिम ट्रे और एक पावर ऑन ऑफ बटन देखने मिलेगा। सिम ट्रे में एक सिंगल सिम ही लगा सकते हैं। बॉटम में आपको देखने मिलेंगे दो ग्रिल्स, जिसमें एक स्पीकर है, एक माइक्रोफोन है और सेंटर में आपको देखने मिल रहा है एक लाइटनिंग पोर्ट। पता नहीं एप्पल इसमें कब यूएसबी सी पोर्ट लेके आएगा। टॉप इस फोन का कंप्लीटली क्लीन है, ना यहाँ पे कोई माइक्रोफोन का होल है, ना ही कोई एंटेना बैंड आपको देखने मिलता है। बहुत ही क्लीन लुक टॉप में दिया हुआ है एप्पल ने। फ्रंट अगर देखेंगे तो ब्लैक दिया हुआ है इसका फ्रंट के टॉप और बॉटम के बेजल्स, क्योंकि यहाँ पे ये इसका एक नया लुक है। पहले व्हाइट और ब्लैक दो कॉम्बिनेशन में आता था और बॉटम में आपको देखने मिलता है सेकेंड जनरेशन का टच आईडी सेंसर। फोन का फर्स्ट बूट हमने यहाँ पे किया है दोस्तों, पावर स्विच को ऑन करके। जब ये फोन वाईफाई से कनेक्ट हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाएगा और इसकी वारंटी वहीं से शुरू हो जाएगी। अब ये हेलो वाला स्क्रीन आ गया है, बस हमको होम बटन को दबाना है, अपना रीजन सिलेक्ट करना है और नए आईफोन को अगर आप सेटअप करते हो और आपके पास एक पुराना आईफोन है तो बस पुराने आईफोन को नए आईफोन के करीब लेके आइए, एक पॉपअप आ जाएगा। यहाँ पे जब कनेक्ट लिखा आएगा तो कनेक्ट पे आपको कर देना है क्लिक। जैसे आप कनेक्ट पे क्लिक करेंगे आपके नए आईफोन के ऊपर एक बहुत ही प्यारा सा एनिमेशन आ जाएगा, जिसको आपको अपने पुराने फ़ोन से कर देना है स्कैन और ऑटोमेटिकली बिना कोई पासवर्ड एंटर किए, बिना एप्पल आईडी डाले, बिना वाईफाई का पासवर्ड डाले आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली सेटअप हो जाएगा। फिर आप फिंगरप्रिंट जो है सेटअप कर लीजिए और आपका फ़ोन जो है कंप्लीटली रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे हमारा iPhone SE 2020 कंप्लीटली हो गया है सेटअप। एक बार फिंगरप्रिंट स्कैनर का रिस्पॉन्सिवनेस आपको बता देता हूँ। देखिए कितना रिस्पॉन्सिव है। पहले जो आते थे आईफोन 7 8 उसमें भी यही फिंगरप्रिंट स्कैनर है, लेकिन यहाँ पे मुझे उसका रिस्पॉन्सिवनेस ज़्यादा अच्छा लग रहा है। Maybe because it is a new fingerprint scanner, मतलब नया फ़ोन है तो फिंगरप्रिंट स्कैनर भी नया ही होगा। यहाँ पे दोस्तों जो पैनल दिया हुआ है सामने वो है 4.7 इंचेस का, जिसका पीपीआई है, पिक्सल पर इंच है 326 और मैक्सिमम ब्राइटनेस है 625 निट्स, जितनी आईफोन 11 की भी है। तो ये ब्राइटनेस बहुत अच्छी है सनलाइट लेजिबिलिटी के लिए और व्यूइंग एंगल्स आप देख सकते हो बहुत कमाल के है। ये एलसीडी डिस्प्ले है, इसका रेजोल्यूशन इतना हाई नहीं है, लेकिन एप्पल बहुत अच्छे एलसीडी पैनल्स बनाता है और ये ट्रू टोन की टेक्नोलॉजी सपोर्ट करता है। ट्रू टोन का मतलब ये है कि एम्बिएंट लाइटिंग जो है उसके मुताबिक आपके डिस्प्ले का कलर टेम्परेचर ये सेट करेगा ऑटोमेटिकली रियल टाइम के अंदर, तो आपकी आंखों पे जो है ख़राब असर नहीं पड़ेगा। ये आंखों के लिए बहुत अच्छे होते हैं एप्पल के जो एलसीडी डिस्प्लेज होते हैं वो, तो आपको टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं। ओलेड के मुकाबले आंखों के लिए ये कम स्ट्रेसफुल है। यूआई की अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे टिपिकल आईओएस है और यहाँ पे आपको थ्री टच की जगह हैप्टिक टच मिलता है, जो कि सभी लेटेस्ट आईफोन में आपको देखने मिलेगा। सारे फीचर्स जो नए आईफोन्स के अंदर है वो सारे फीचर्स आपको यहाँ पे देखने मिलेंगे। ऑब्वियसली जैसे फेस आईडी सेंसर नहीं है तो कुछ वहाँ पे रेस्ट्रिक्शन है, इसमें टच आईडी सेंसर है, थोड़ा यहाँ पे जो यूजर इंटरफेस अलग है, लेकिन overall exactly same user interface across the range आपको सारे आईफोन्स पे देखने मिलता है। चलिए फटाफट से दोस्तों अभी आपको लेके जाता हूँ सेटिंग में, दिखा देता हूँ आईओएस वर्जन कौन सा चल रहा है और स्टोरेज आपको कितना फ्री मिलता है इस फोन के साथ। तो सेटिंग्स में चले जाते हैं और यहाँ पे अबाउट फोन के अंदर जाके आप देख सकते हैं कि 13.4.1 है, अभी बॉक्स में से निकाला हूँ, अभी 13.5 आया तो अपडेट ऑब्वियसली आएगा। और अवेलेबल फ्री स्पेस जो है वो फिफ्टी वन जीबी आपको मिलेगा सिक्सटी फोर जीबी में से। अब बात कर लेते हैं दोस्तों Camera के बारे में। तो रियर फेसिंग Camera है 12 मेगापिक्सल का। इसमें जो वीडियो रिकॉर्डिंग आप कर सकते हो वो है 4K 60 frames पर सेकंड पे आपको एकदम सिनेमैटिक वाला इमेज स्टेबलाइजेशन मिल जाएगा, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं, बहुत ही फैंटास्टिक वीडियोस आप इससे निकाल सकते हो। व्लॉगिंग के लिए भी काफ़ी Camera जो है अच्छा है इसका, क्योंकि छोटा है, कॉम्पैक्ट है, आप अलग अलग सीन्स दिखा सकते हो, स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो इसमें। और रियर फेसिंग Camera में सिंगल Lens है, लेकिन फिर भी आप इसमें पोर्ट्रेट मोड का इस्तेमाल कर सकते हैं और सिक्स लाइटिंग इफेक्ट्स आपको देखने मिलेंगे, लेकिन सिर्फ ह्यूमंस के लिए, कोई भी ऑब्जेक्ट का या कोई भी जो है एनिमल का आप पोर्ट्रेट मोड में फोटो नहीं निकाल पाएंगे, उसके लिए कोई अलग एप्लीकेशन आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये एक इसके अंदर रेस्ट्रिक्शन दिया हुआ है। अब बात करेंगे दोस्तों नाइट मोड फोटोग्राफी की, तो नाइट मोड यहाँ पे आपको देखने नहीं मिलता आईफोन 11 जैसा, लेकिन यहाँ पे कुछ नए फीचर्स जो आईफोन 11 के Camera इंटरफेस के अंदर दिया है, जैसे एस्पेक्ट रेशियो चूज करने का ऑप्शन, वो सब यहाँ पे आपको देखने मिलेगा, जो आईफोन 10R, 10s, 10s max में भी आपको देखने नहीं मिलेगा। सिर्फ एक ही कमी रह गई, वो है नाइट मोड के स्टिल फोटोज़ की। बाकी इसके अंदर सब कुछ आपको देखने मिलता है जो आईफोन 11 सीरीज के अंदर आता है, except for the ultra wide angle lens. Front facing camera की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे 7 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग Camera है। वीडियो रिकॉर्डिंग में यहाँ पे एक रेस्ट्रिक्शन ये है कि ten eighty P thirty frames per second पे ही वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो आईफोन टेन आर जैसा, आईफोन 11 जैसा फोर के सिक्सटी इसमें फ्रंट फेसिंग Camera में मौजूद नहीं है। बाकी फ्रंट फेसिंग Camera में भी आपको सिक्स लाइटिंग इफेक्ट्स के साथ पोर्ट्रेट मोड फोटोग्राफी मिलती है। यहाँ पे भी आप ह्यूमन सब्जेक्ट्स का ही फोटो यानी कि सेल्फी में पोर्ट्रेट मोड का इस्तेमाल कर पाएंगे, लेकिन पोर्ट्रेट मोड की क्वालिटी आगे और पीछे Camera की सेम है। आप एपर्चर भी एडजस्ट कर सकते हो, बोके इफेक्ट जो है वो भी एडजस्ट कर सकते हो। स्पेसिफिकेशंस की बात करें दोस्तों तो एप्पल का ए थर्टीन बायोनिक चिपसेट है, तीन जीबी का रैम है। आईओएस के अंदर ये बहुत ज़्यादा होता है, तीन जीबी के रैम में आप कमाल की मल्टीटास्किंग कर सकते हो। और ए थर्टीन बायोनिक चिपसेट जो है एक कमाल का प्रोसेसर है जो इस फ़ोन को मदद करेगा अगले पाँच साल तक सॉफ्टवेयर अपडेट्स में। आराम से आपको लेटेस्ट आईओएस वर्जन जो है अगले पाँच साल तक देखने मिलेगा इस फोन के ऊपर। बैटरी जो है दोस्तों इस फोन के अंदर 1821 एमएएच कैपेसिटी की है, समझ लीजिए साढ़े अठारह सौ एमएएच कैपेसिटी की, वही जो आपको आईफोन 8 में मिलती थी, तो बैटरी लाइफ भी उतनी मिलेगी आपको। बहुत ज़्यादा बैटरी लाइफ इसके अंदर आपको देखने नहीं मिलेगी। इसका battery test day to day life में कैसा रहता है वो सब मैं आपको करके बताऊंगा। यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जिंग का भी ऑप्शन मिलता है, तो आप किसी भी वायरलेस चार्जर का इस्तेमाल कर सकते हो, सस्ता हो या महंगा हो, और फास्ट चार्जिंग भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आपको फास्ट चार्जर इस पे अलग से खरीदना पड़ेगा। अगर आप वन हैंडेड यूज के लिए एक फ़ोन लेना चाह रहे हैं दोस्तों तो ये फ़ोन बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे आप देख सकते हो जो फॉर्म फैक्टर है काफ़ी छोटा है, जो लेटेस्ट आईफोन है उनके मुकाबले, जैसे आईफोन 11 के अगर आप कंपेयर करके देखें तो डिस्प्ले भी काफ़ी छोटा है और फ़ोन भी काफ़ी छोटा है। तो आपके हाथ छोटे हैं या आप एकदम लाइट यूज़र है, एकदम ज़्यादा हैवी गेम्स नहीं खेलते या बहुत ज़्यादा मीडिया कंज्यूम नहीं करते, तो ये फ़ोन आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन होगा। एक सेकेंडरी फ़ोन के तौर पर भी बहुत अच्छा ऑप्शन होगा। आइए दोस्तों अब इसके स्टीरियो स्पीकर जो है आईफोन 11 के स्टीरियो स्पीकर से कंपेयर करके देखते हैं हम लोग। दोनों के स्पीकर्स मैंने कंपेयर कर दिया दोस्तों। अब आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए किसके स्पीकर्स आपको ज़्यादा लाउड लगे, आईफोन 11 के या iPhone SE के। दोनों के अंदर स्टीरियो स्पीकर्स है, बस ये है कि आपको आईफोन 11 में जो स्पीकर्स है वो एक दूसरे से ज़्यादा दूर मिलते हैं, तो आपको ज़्यादा अच्छा सराउंड साउंड का एक्सपीरियंस उसमें आ सकता है। वाटर रेजिस्टेंस की बात करें दोस्तों तो I P sixty seven का डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंस है। एक मीटर पानी में 30 मिनट तक इसको आप डुबा के रख सकते हो, लेकिन रिकमेंडेड यही है कि ये चीज़ ना करें। बारिश में कभी भीग जाए तो फ़ोन पे कोई असर नहीं पड़ेगा। वाटर प्रूफ नहीं है, वाटर रेजिस्टेंट है और कोई भी मोबाइल फ़ोन कंपनी जो है अपने फ़ोन की वाटर रेजिस्टेंस की कोई वारंटी नहीं देती। इसमें पानी अगर चला गया तो आपकी वारंटी फ़ोन की ख़त्म हो जाएगी। तो बहुत ही केयरफुल रहिए, महंगा फ़ोन है, संभाल के इस्तेमाल कीजिए। दोस्तों ये था iPhone SE 2020 का unboxing. हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियोस बनाने का मेरा प्लान है, 20-30 वीडियो बनाने का इस डिवाइस के ऊपर मेरा प्लान है। तो आपको जो जो बातें इस डिवाइस के बारे में जाननी है सब बताइए। पूरे दिन का इसका यूजेज के बारे में आपको जानना है, कोई पर्टिकुलर आईफोन, आईफोन टेन आर, आईफोन 11 या पुराने आईफोन 7, 8, 6 एस के आपको कंपैरिजन चाहिए वो आप मुझे बताइए। जो आपको जानना है नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, मैं सारे कमेंट्स पढ़ूंगा और उसमें से चूज करके जो है मैं वीडियो के टॉपिक्स आपके लिए वीडियो लेके आऊँगा, क्योंकि आखिर ये चैनल आप लोगों के लिए और आपको जो देखना है वही मैं इस वीडियो के अंदर या इस चैनल के ऊपर दिखाने की कोशिश करूंगा। ये फ़ोन मैंने कहाँ से लिया वो भी बता देता हूँ, किस टाइप का ऑफर मुझे मिला वो भी बता देता हूँ। ये मैंने लिया है Flipkart से और मैं रहता हूँ महाराष्ट्र के अंदर और यहाँ पे जो है कोरोना वायरस का हॉटस्पॉट है। पूरे इंडिया में जितने केसेस हैं उतने फिफ्टी परसेंट केसेस जो है हमारे इस स्टेट के अंदर है। इसकी वजह से डिलीवरी जो टाइम है वो बहुत ज़्यादा डिले हो रहा है। मेरे पिन कोड के ऊपर ये चीज़ अवेलेबल नहीं थी, तो मैंने अपने घर से 40 किलोमीटर दूर वाले पिन कोड के ऊपर अपने फ्रेंड के घर पे इसको ऑर्डर किया Flipkart से। वहाँ पे ये डिलीवर हुआ दो दिन के अंदर, जो कि बहुत अच्छी बात है। Flipkart ने काफ़ी जल्दी डिलीवरी की है और वहाँ से जाके मैंने पिकअप करके आज लेके आया और ये वीडियो बना के आप लोग के लिए मैं लेके आया हूँ। इसलिए आज हमारा जो संडे क्यू एन ए है वो आज आपको मैं नहीं लेके आ पा रहा हूँ। कल जो है मैं संडे क्यू एन ए आपके लिए लेके आने की पूरी कोशिश करूँगा। तो जो भी आपके थॉट्स है, जो भी आपके कॉमेंट्स है, सब नीचे जो है टाइप कर दीजिए ताकि मैं जान सकूं कि आप इसके बारे में और क्या-क्या जानना चाहते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो उसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए और स्टार्टिंग में Dr.fone के बारे में बताया था, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उसको चेकआउट जरूर कीजिए। Thank you so much for watching this video. Good bye.